दूसरी तरफ चीन की धंकी इसी बीच अपने लोगों को मरते देख अमेरिका चीन पर काफी गुस्स में है चीन को घेरने के लिए कसम खाली है इसी कड़ी को आगे बढ़ाते हुए अमेरिकी संसद ने चीन वारा जातिय अलपसंख्यकों पर क्रूड अत्याचार के खिलाफ एक विधयक पारित किया ये विधयक पश्चिमी जियान जियांग शेत्र में उईगर और अन्य जातिय समूहों पर अत्याचार कर रहे चीनी अधिकारियों पर प्रतिबंध उईगर समूधाय के खिलाफ अत्याचार को लेकर काफी खबरे दुनिया भर में आती रहती है हालकि इस कदम के बाद अमेरिका और चीन के संबंधों में खटास बढ़ना तैमाना जा रहा है बताने कि अमेरिकी संसद में इस विधयक को लेकर लंबे समय से तैयारी चल रहे थी विधयक को पहले ही सेनेट ने पारित कर दिया था बस इसमें राश्रपती डोनाल्ड ट्रम्प के हस्ताक्षर की आवश्यक्ता थी चीन के खिलाफ इस विधेयक में अमेरिकी संसद में पक्ष और विपक्ष दोनों ने मिलकर वोट किया रिपब्लिकन और कॉंग्रिस के डिमोक्रेटिक सदस्यों ने बिल के समर्थन में बात की कोई भी इसके खिलाफ नहीं बोला और ये 413 एक वोट से पारित हुआ वोटिंग से साफ जाहिर है कि चीन के उईगर समुदाय पर हो रहे है अत्याचार को लेकर अमेरिका में पक्ष विपक्ष दोनों एकमत है मानवाधिकार समुदाय का कहना है कि कम से कम 10 लाग उईगर और आन्य तुर्की मूल के मुस्लिमों को चीन के उत्तर पश्चिम में स्थित जियान जियांग प्रांद के कैंपों में रहने को मजबूर किया गया इन कैंपों में उनके साथ मारपीट और तरह तरह के जुन किये जाते हैं साथ ही उनकी ब्रेनबॉशिंग भी की जाती अमेरिका के प्रतिनिधी सभा की स्पीकर नैंसी पलोसी ने कहा कि यदि अमेरिका व्यापार हित को देखते हुए चीन में हो रहे मानवाधिकार उलंगनों पर कुछ नहीं कहेगा तो हम दुनिया में किसी भी स्थान पर नैतिक्ता के तहत कुछ कहने का अधिकार खो देंगे वही टेकसस रिपब्लिकन और हाउस चाइना टास्क पोर्स के अध्याक्ष माइकल में कॉल ने कहा कि जियान जियांग में वेगरों और अन्य जादतर मुस्लिम जातिय समूहों के खिलाफ जो अत्याचार हो रहा है उसे सांस्कृतिक नरसंगहार कहना चाहिए इस तरह अब सिर्फ राश्पती ट्रम्प का हस्ताक्षर बाकी है इसके बाद चीन की मुश्किलें और बढ़ जाएंगी और इस तरह से कहा जा सकता है कि चीन अब दुनिया में घिर चुका है और उसी का नतीजा है कि वो भारत के साथ अनाव शनाव का रास्ता अपना रहा है चीन जितना अपनी गलतियों को छुपा रहा है वो उतना ही अमेरिका की जाल में फस्ता जा रहा है